ओम नमः शिवाय। कुछ ही दिनों में होलिका दहन होने वाला है और तांत्रिक उपायों में होली दहन और होलिका का बहुत ही बड़ा महत्व है। इस दिन किया गया कोई भी उपाय खाली नहीं जाता। बरसों से हम इस दिन का इंतज़ार करते हैं और जितने भी तांत्रिक उपाय हैं वो होली पर करने में इतने प्रभावी होते हैं कि क्षण भर में आपको असर दिखा देंगे। तो जिन कन्याओं की शादी में कोई अड़चन आ रही हो या किसी भी तरह की कोई भी समस्या हो, वो ये सरल उपाय कर सकते हैं। आपको बस करना इतना है कि किसी खेत में जाइए जहाँ पर के गेहूँ लगे हों, उसकी तीन बाल आपको तोड़कर लानी है और अपने सिर के ऊपर से सात बार उसको घुमाकर आपको होलिका दहन में डाल देनी है। और इसके साथ ये बोलना है कि जो भी आपकी परेशानी है मैं उसको इस होलिका दहन में दहन कर रही हूँ। इसके बाद जो है आपका सौभाग्य उदय हो जाएगा। चाहे बरसों से ही शादी ना हो रही हो तो भी आपके पास अच्छे अवसर आएंगे इस उपाय को करने के बाद। अगर किसी की कुंडली में दोष हो या मांगलिक दोष हो या किसी भी प्रकार का दोष हो जिससे कि शादी में कोई अड़चन आ रही हो, उसके लिए ये उपाय सटीक रहेगा। अक्सर मैंने देखा है कि बीस बीस तीस तीस साल से जिनके रिश्ते ना आ रहे हों वो भी इस उपाय को करने के बाद उनके रिश्ते आने शुरू हो जाते हैं। ऐसा करने से आपके जितने भी शादी से रिलेटेड दोष हैं वो सारे शून्य हो जाते हैं और इसके बाद आपके पास अच्छे अवसर आने शुरू हो जाते हैं और कुछ ही दिनों में विवाह संपन्न हो जाता है। तो किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए मुझे कॉल कीजिएगा triple nine two eight four सोलह पच्चीस। और ये उपाय होलिका दहन वाले दिन करना है आपको, जिस दिन होली खेलते हैं, रंगों वाली होली में नहीं, जिस दिन होलिका जलेगी उस दिन उस रात को आपको ये उपाय करना है। तो इससे पहले आप जाइए किसी खेत में और देखिए यहाँ पर जहाँ पर कहीं गेहूँ लगे हों, उनकी तीन बाल आपको कहीं से भी लेकर आनी है, चाहे तो एक दिन पहले ही लेकर रख लीजिए और होलिका दहन वाले दिन ये उपाय कर दीजिए। अगर किसी भी तरह की दिक्कत आए तो आप मुझे कॉल कर सकते हो और कोई भी सवाल पूछना हो तो मुझे कॉल कीजिएगा। धन्यवाद।